Welcome students, तो एक बार फिर से आप सभी का welcome है ड्राइंग की एक बहुत बहतरीन क्लास में लेकिन दोस्तों ड्राइंग की इस क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को एक बात बता देना चाहता हूँ कि मैंने पिछले वीडियो में आपको इंगलिस, क्लास स्टार्ट की most important English की मैंने वीडियो दे थे और आप यकिन नहीं करोगे उसमें मैंने short और long questions बताये थे यहाँ तकी central idea मैंने बताया, दो central idea मैंने बताया, और दोनो central idea मिला साथ में short questions में वही short question है एक भी word आगी पिछे नहीं है और long question में भी word आगी पिछे नहीं है तो दोस्तों अगर English की guessing सही निकल सकती है तो क्या drawing की नहीं आ सकती है बिलकूल आएगा जी मैं पूरे guarantee क्साथ कर सकता हूं ये class 10th की कला का model paper मैं फिलाल आपके सामने रखने चल रहा हूं और जो model paper है ये 2024 को board परिच्छा में आपको जो भी questions में देने चल रहा हूं वो सभी questions आपको मिलने वाले हैं तो आप वीडियों को सुरू से लेके आन तक देखिएगा वीडियों को साथ आपको पस्ताना भी पढ़ सकता है ठीक है दोस्तों तो आएगा क्या करा है कि ऐसे ही आएगा paper आपको board exam में ठीक फिर करा है कि 6 March का जो आपका paper होने वाला है drawing का देहान से सुनियेगा 6 March को आपको drawing का ये paper है तो drawing की paper में same to same सबी चीज़े आपको ऐसे ही मिलने वाले है ठीक है दोस्तों तो ज़्यादा time हम आपका waste करेंगे नहीं सुरू करते हैं drawing की ये class और क्या-क्या चीज़े उसमें रहेंगी सारी चीज़े आपको बिस्तास बताते हैं तो let's start drawing class तो चलिए जी आराम से पढ़ने लीजेगा क्या-क्या चीज़े हैं बस इन में जो में चीज़े वह हम आपको बताने चलना है और में चीज़ क्या है जो यह option 2 है कि प्रस्ण पत्र का खार और यानि तीन भागों में हमारे प्रस्ण में भिभाक्त होंगे और तीनों खंडों को हल करना अन सिर्क नहीं प्रत्र के प्रत्य है के 20 बहुत बिकल्पी प्रस्ण है यानि और प्रावेधिक कला के 720 मार्ग कर दिते हैं कि आपको आपको अंकीत करना पड़ेगा उसके बाद ओया पूछ लिया है यानि आलेखन कला कि आपको ऐसे ही questions पूछेगा तो इसमें question क्या पूछ रहा है जी कराय की निमनेलेखीत प्रत्य वहूँ भी कल्पी प्रसमें को चार भी कल्पों में से एक सही उत्तर आपको चूज करना है कराय की मुख्य रंग कितने है यार आप ड्रॉइंग पढ़ते चले आ रहे हो तो जाईसी बात है कि आपको जो है मुख्य रंगों के बारे में पता है तो पहला का option जो है मुख्य रंग हमारे तीन होते हैं ठीका जी तीन में क्या-क्या होता है लाल होता है तीला होता है और न तो जाएगा हरा रंग यह हमारा सीतल या ठंडा रंग होता है ठीक है दोस्तों चलिए next वड़ते हैं question number 3 कि तरफ question number 3 क्या करा है कि निम्न लिखित में से कौन सा रंग गरम है अगर गरम रंग की बात कर ली जाएंड जी तो option A लाल हमारा गरम रंग है और लाल के साथ साथ ना बात करते हैं foreign question ओष्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं तो ओष्टवाल्ड चक्र में पूरे कितने आठ रंग होते हैं ठीक है दोस्तों यह सभी questions एकजाम से point आप बहुत important है आप इस सभी questions को एक बात जरू देखीजेगा बात करते हैं 5 question निम्न लिखित में दिति दित्याक रंग पूछा है तो दिट्याक रंग हमारा नारंगी है ठीक है जी तक रंग क्या हैं अंहरा नारंगी है चाली बढ़ते हैं question 6 कि करते हैं सफ ख一下 और काला यानी option को सटेद और काला हमारा यहते दक करते हैं बात करते हैं question number seven का question number seven ठीक है दोस्तों तो question number seven हमारा करा है प्राथमिक अथवा मुख्यरंग कौन कौन से हैं प्राथमिक या मुख्यरंग तो प्राथमिक या मुख्यरंग हमारा लाल होता है नीला होता है और पीला यह हमारा प्राथमिक टैक कर लिजिए या मुख्यरंग कर यानि सात्मे का ख इस दर राइट एंसर हो जाएगा कॉस्टा नमर आठमा कराएं कौन से रंगों का माध्यम पारदर्सी होता है जो रंग होते हैं वह पारदर्सी हो जागा यानि आपको आरपार दिखने लगेगा तो वह क्या होता है ख तैल रंग ठीक है जो ओली रंग होते यह सभी को पता है सफेद का बिरोधी रंग कौन सा है काला है हमारा ठीक है जी किसी कोई प्राब्ला में तो पूछ लीजे अगर आप कोई डाउट है तो पूछ से चलिएगा बात करते हैं कुस्टन नमबर 10 लाल रंग में नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा अगर ह बढते हैं next ठीक है जी बढ़ते हैं next question की तरफ और next question हमारा क्या कह रहा है तोड़ा सा ध्यान दीजेगा जी question question number 12 द्वितियाक रंग कितने होते हैं जब मुझे फड़ा-फट कमेंट करके आप रोब बताईए तो द्वितियाक कितने होते हैं नहीं आ रहा है कोई बात निए थीन होते हैं option G is the right answer यानि दिवतियक रंग की संख्या तीन होती है चलिए नेस्ट कोस्टन हमारा कोस्टन नमार 13 ठीक है जी कोस्टन नमार 13 कर रहा है पीले रंग का बिरोधी रंग कौन सा है अगर पीला रंग है तो पीले रंग का बिरोधी रंग क्या होना चाहिए जी एवर आप लोग मुझे बता दीजे पीले रंग का बिरोधी रंग क्या होना चाहिए क्या होगा जी न पीले पर अगर नीला दिखा देंगे ना जैसे साड होता है ना बाइल उसको अगर लाल रंग दिखाए तो बहुत तहीं लगता है भागने इसी तरह पीले रंग का बिरोधी रंग नीला है और कोस्टन नमर 14 यार इन दरूस में कितने रंग होते हैं यार अगर यह नहीं बता पाओगे न तो ड्राइंग पढ़ना विकार है और इसका आप लोगो मुझे कमेंट करके बता देना इंद्र धनुस में कितने रंग होते हैं चलिए 15 कोशन कराए कला सब्द किस भासा का है कला सब्द किस भासा का है तो ऑप्शन ए संस्कृत भासा का है द्हान से नोट कर लीजिए पढ़ लीजिए क्योंकि एक्जाम्स में आपको यह सभी कोश्चन मिलने वाले हैं और आने वाले हैं बात करते हैं कोश्चन नमबर 16 करा आए कौन सी पैंसिल से बनाए गई रेखा अधित काली होती है कौन सी पैंसिल आप जाता टीचर आपको उसको भूले होंगे बेटा तूबी पैंसिल यूज कीजिए तूबी पैंसिल का यूज कीजिए क्योंकि वह ज्यादा काला होता है और दिखने में भी काफी अच्छा ब्लैकनेस उसमें ज्यादा मात्राइब होती है जानि सिश्टीन का कर इस राइट एंसर नेश्ट कोस्टन 17 का या कह सी पैंसिल से बनाई गए रेखा हल्की होती है कौन शीपैंसिल से हल्की होँ जाएगी ऊजँर करके बता हो अगर मुटसे नम्मर से ज़्यादा गहरा रंग होता है तो कौन से यूज करने पर हलکा हो जाएगा मुझे फटा फटकमेंट को क्या बता रंग से हलका होगा बेलकोल 2H 2H is the right answer बढ़ते हैं question number 18 की तरब question number 18 हमारा कर रहा है full और कली के बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नम्मर के ब्रस का प्रियोग करना चाहिए यानि कोई full हो या कली हो उसके जो बाहरी भाग जो बना जाता है जैसे अगर यह हमारी कोई कली हो गई ठीक है suppose that this is our rose flower अब इसके कली को हमें paint करना है तो किस रंग के ब्रस को लेना चाहिए तो किस रंग के ब्रस के बनावट की द्रिष्टी से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं जो बनावट की द्रिष्टी से अगर बात कर लिजाए तो आलेखन हमारे कितने प्रकार के होते हैं तो कितने प्रकार के तीन प्रकार के आलेखन होते हैं ठीक है जी और लाश कोशन कर रहा है छट के केंद्र को अ आलेखन उपयुक्त होता है तो केंदरी आलेखन यह हमारा सबसे उपयुक्त होता है ठीक है तो यह तो हो गया हमारा आलेखन का 20 objective type question ठीक है जी 20 objective type यह हो गया हमारा question अब हम बात करते हैं next question की तरफ अब आगया अथवा प्रावेधिक कला यानि यदि आप आलेखन कर रहा है तो आलेखन आप कर लिए अब बात करते हैं प्रावेधिक कला का तो प्रावेधिक कला में अब इसमें भी जो है यह आपको डिगरी एंगल यह सभी बनाने होते हैं प्रावेधिक कला में तो बात करन कितने अंस का होता है संभाहुत्रिभूज का प्रत्य कोड कितने अंस का होता है कितने अंस का होता है जी तो बेलकुल 60 कितने अंस का होता है संभाहुत्रों गुण्र क्या होता है संभाहुत्त और 801 तलक युद्छ पढ़ते हैं किस credit में व покуп प्रत्य कोड कितने अंस का होता है ठीक है जी वर्ग का प्रत्य कोड कितने अंस का होता है कितने अंस का होता है तो 90 यानि 4 का भी is the right answer बात करेंगे 5 नंबर एक वर्ग के आंतरी कोडो का योग कितना होता है 360 कोई प्राब्लम कोई दिक्कत तो आप उसे फड़ा पर पूछ लीजिएगा दोस्तो कॉस्टर नंबर 6 की बात करते हैं कौन सी पैंसिल से बनाई गई रेखा अधीक काली होती है जी अभी हमनों बात कर लिए है कौन सी टू बी से 7 कर रहा है वर्ग की चारो भुजाओं की नाप क्या होती है वर्ग की चारो भुजाओं का माप क्या होता है बराबर होता है चारो भुजाओं क्या होती है बराबर होती है 8 कर रहा है मापनी में ठीक है जी 8 हमारा कर रहा है कि मापनी में मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग लिखा जाता है मापनी में पहले बड़े मुख्य भाग लिखा जाता है क्या? 0 डिगरी 0 लिखा जाता है जी और 9 कर रहा है एक मीटर में कितने सेंटी मीटर होते हैं, तो 100 सेंटी मीटर होते हैं, एक मीटर में, ठीक है, चलिए बढ़ते हैं, next, question number 10, करा है, बृत का आकार कैसा होता है, बृत का आकार सुनने होता है, 0 होता है, 11 करा है, इन में से कौन सा आकार आयता कार है, कौन सा आकार आयता कार है, यह वाला है जी जो आपको ऐसे बना हुआ है यह हमारा आयताकार है 12 कर रहा है इन में से कौन सा आकार तिर्भुजा कर रहा है तिर्भुजा कर तो कर इस दर राइट एंसर होगा हमारा यानि कर हमारा सही होगा ठीक है जी चलिए next question देखते हैं next क्या करा है हमारा 13 नमबर 13 करा है रेखा किसे कते हैं रेखा किसे कते हैं तो दो बिंदुओं की बीच की दूरी को हम कते हैं रेखा यानि 13 का को इस दर राइट एंसर हो जाएगा बात करेंगे question नमबर 14 14 करा है निम्न लिखित में से कौन एक अधिक कोड है कौन अधिक कोड है तो 90 डिग्री से बड़ा लेकिन 160 डिग्री से कम यानि 14 का कर इस दर राइट एंसर हो जाएगा बात करते हैं question नमबर 15 का 15 अमारा क्या कर रहा है सम बाहू तिर्भूज किसे कहते हैं सम बाहू तिर्भूज तो किसे कहते हैं कर इसके तीनों भूजाओं के अंता कोड बराबर होते हैं यह हमारा सम बाहू तिर्भूज कहलाता है बात कते हैं 16 नमबर के 16 question number 180 degree के कोड को क्या कहते हैं तो क्या कते हैं सरल कोड कहेंगे या रीजू कोड कते हैं यानि 16 का क is the right answer आपको सारे का कही answer क्यों आरत भाई कही पर option को रख दिया गया है लेकिन आपके एक्जाम में जरू नहीं है कि सब कही होगा आप ध्यांस फ्रसा पढ़के समज़के ही किजिएगा बात करेंगे 17 नमबर वर्ग किसे करते हैं तो कर जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है उसको हम वर्ग करते हैं 18 कर रहा है किटने centimeter होते हैं एकडेसी मिटर में कितने centimeter होते हैं तो 10 centimeter एक desimeter में होते हैं को बात करेंगे question number 19 19 कराए कितने desimeter होते हैं 10üz 1 meter के बराबर होता है और last question 20 कानसी pencil से बनाई गई तक हलकी होती है हलकी होती है तो इसका answer मुझे कमेंट आपको बताएगा किस से लाइन इन्दम गाठा बनेगा किस ψल्का बनेगा तो इसका आपको मुझे अपके अंप्कूota रहा है चले बढते हैं नेक्ट आगे इसमीं क्या मिलेगा आद आदके KHÁN GKA तो हमारा अनिवारता उसको हम ने कर लिया बात करेंगे K buffalo ख़ओओ क्या करा है खंड को दो के प्राकतिक द्रिशे्वी से चित्रण अत्वा आलेखन कला अत्वा प्रावदीक कला में से किवन एक का ही चित्रण करना है यानि प्राकतिक से से रहेगा ठीक है कि आलेखन कला रहेगा या प्रविदी करतीनों से कोई भी एक आपको करना है तो जिसमें प्राक्रतिक दिसमें आपको क्या कर रहा है दिये गए ड्राइंग सीट पर 22 गुड़े 18 सेंटिमेटर के आयत में ग्रामिड सुर्योदय का द्रिस्य चित्रल कीजिए यानि पैंसिल अगर आपके पास है तो इसको नोट कीजिएगा यहीं आपका माप 22 गुड़े 18 सेंटिमेटर यह चीज होना चाहिए यानि 22 और इस चीज को ऐसे बनाईएगा और इसी नाप में अगर आप सही करते हो देख लिए सही संग्रचना एवं परिछे करने पर आपको दस नोगे अगर इस सही से लाइन को खिश देते हैं तो दस नमबर आपके होंगे उसके बाद सहीयोजन सहीयोजन मिंस जैसे आप जो ची के पास घास चरती गाय का चित्र बनाना है इतनी चीज आपको उसमें दिखाना है जो जो चीजे इसमें बता दिया है वह चीजे आपको उसमें दिखाना है ठीक है जी और चित्रांकर में वाटर कलर या पेश्टल कलर का प्रयोग करना है वाटर कलर आपको यूज करना है य वो आपको 10 नमब्र देगा और आकरसड उस समान प्रभागत देखने वर आकरसड लग गया तो पांच नमब्र आपको देख जाएगा तो हम आपको वीडियों भी बनाकर दिखा देंगे जी कैसे ड्रॉइंग आपको बनाना है वो भी आपको बनाकर दिखा देंगे ठीके ये तो हो गया हमारा चित्रल का अब आलेखन में भी आपको जो है इसमें दे दिया है क्या-क्या कि दिये गए 16 गुड़े 12 cm के आयत में ख सोला गुड़े 12 cm के आयत में ठीक है जी आप ऐसे भी बनाते हो जिसमें आप तरत के दो भागों में डिवाइट करने के बाद आप इसमें फूल पत्ती जो है अपना इसे बनाते हो दोनों साइट से ऐसे बनाने पर भी आपको ये चीज आलेखन में मिलेगा ये चीज इसमे साइट चाप तींगोड़े 5 cm जानी हमेसा जो कारती है ये चीजे प्रावधिक वालों का है अब खंड गया इसमें ती चित्र इसमें से भी जो है आपको बनाने होते हैं और इसको कराया कि इस प्रस्ण के दो भाग है कर था ख दोनों ही भागों की चित्र बनाना अनिवार ह यानि ये खंड क और खदो भागों में भी भाजित होते हैं देखिए ये कर नमर है आपका ये क्या कर रहा है निर्मलिखित में से किसी एका इसमेती चित्र पैंसिल के माध्यम से बनाईए चित्र का माद 15 cm से कम न हो यानि 15 cm का होना चाहिए जो भी आप बनाईए जैसे करा पत्तियों सहित आम अब पत्तियों सहित आम यार इतना तो आप बनाए चुके होगे पत्तियों सहित आम क्या करना है आपको आम आप बनाए ही होगे ठीक है जी आप पत्तियों सहित आप आम बना दीजे ठीक है आप इस तरह से जो है आम आप अपना बनाईए पत्तियों सहित या फिर पत्तियों सहित अनार पत्तियों सहित अनार में आपको पत्ति के माध्यम से अनार बनाईए एक बार आप देख लीजिए आप बात करेंगे अन्र का तो याँ आन्र कैसे बना जाएगा ठीक है जी अन्र में भी जो है आप कुछ इस तरह से जो है उसको बना दीजेगा और अन्र में यहाँ पे जो है ठोड़ा आप हम आपको अलग से जो है एक ड्रॉइंग की व्यूडियों और देने वाले जिसमें आपको चीत्र के माध्यम चित्र कैसे बनाना है वह चीज़े भी हम आपको बता देंगे पत्तियों सहीत मूली या लौकी यह सबी चीज़ें आपको बनानी है नेक्ट का रहा है ख़व देखिए ख़व भी आपको करना है निमलख्यत में से किसी एक का स्विती चीत्र पेंसरी के माध्यम से बनाना है यानि कोई भी एक बनाना है आपको ठीक है जी या तो सुराही बनाईए या खूला छाता बनाईए कौप और प्लेर बनाईए या फिर जग बनाईए जग में कुछ ज्यादा है नहीं ठीक है जी बस जग आपको बनाना है यह सबी चीजा जो है हम आपको और विष्टार से और अच्छे से हम आपको बनाकर दिखा देंगे बस आपको समझाने के लिए कि कैसे चीज़ों बनाना है बात करेंगे नेक्ष्ट यह भारती चित्रक टूर्ट चला है ठीक है और इसे आपको जा कर उतने को आप बना लेते हैं तो इस में आपको बनाने की क्योंकि ह्किन प्रावेजीक वालों का लोग है इस जो भी चीज़े बताया है वो एक्जाम में आये हैं तो इस बार भी आपको एक्जाम में देखने को जरू मिलेगा ठीक है दोस्तों तो जानेस पहले आप सभी से एक छोटा सारी क्वेश्ट है कि अगर आप वीडियो देख लिए और सायद लाइक करना भूल गए हो तो फटा कि लिए बास इतना है जाए हिर्ण जाए भारत